नमस्कार साथियों, सबसे पहले मैं आप लोगों को ये जानकारी दे दूँ, क्योंकि इससे पहले हो सकता है आप में से कई नए साथी भी इस वीडियो को देख रहे हैं, तो सबसे पहले मैं ये जानकारी दे दूँ कि इससे पहले जो पाँच छः वीडियोज़ जो अपलोड हुए हैं वो रीट 2021 के नवीन पाठ्यक्रमानुसार इकाई फर्स्ट में समाहित शिक्षण विधियाँ और भाषा शिक्षण के उपागम आदि जो टॉपिक उसमें यूनिट फर्स्ट में है उससे संबंधित अपलोड किए जा चुके हैं, अतः आप उन्हें भी देखें। आज हम शुरू कर रहे हैं इकाई दो। सबसे पहले किसी भी कंपटीशन को क्रैक करने के लिए आवश्यक होता है उसका पाठ्यक्रम हमें पता हो। तो यूनिट सेकंड में इकाई दो में भाषाई कौशलों का विकास, किसी भी भाषा में कुशलता अर्जित करने के लिए सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना, ये चार कुशलताएं। सबसे पहले किसी भाषा को ध्यानपूर्वक सुनना चाहिए, फिर उसके बाद में उस पर बोलने से संबंधित पकड़ मजबूत होनी चाहिए, फिर पढ़ना और फिर लिखना, जिस तरह से इंग्लिश में एल एस आर डब्ल्यू होते हैं। तो आज हम शुरू करेंगे सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना। कौशलात्मक जो उद्देश्य है, यहाँ सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना के जो नाम हैं वो कुछ इस तरह से है। श्रवण कौशल जो सुनना से संबंधित है, मौखिक कौशल जो लिखा हुआ है वो है बोलना, वाचन कौशल जो पढ़ने से संबंधित है और लेखन कौशल लिखना। अब यहाँ जो दो बातें लिखी है, सबसे पहले ये हमें पता होना चाहिए कि श्रवण कौशल और वाचन कौशल ये ग्रहण पक्ष है। यदि आप सुन रहे हैं, कोई बोल रहा है और आप सुन रहे हैं, आप सुन रहे हैं, इसका मतलब आप ग्रहण कर रहे हैं। इसी तरह से यदि आप वाचन कर रहे हैं, वाचन का मतलब है पढ़ना। यदि किसी के द्वारा लिखा गया जो ज्ञान है वो आप उसका वाचन कर रहे हैं, उसको पढ़ रहे हैं, तो निश्चित बात है आप ग्रहण कर रहे हैं। लेकिन अभिव्यक्ति पक्ष जो है उसमें समाहित है मौखिक कौशल और लेखन कौशल। आपके मन में कोई विचार आया, आप मौखिक कौशल यानी बोल करके उसे अभिव्यक्त कर रहे हैं, ये अभिव्यक्ति है। यदि आप लिख करके, चिट्ठी लिख करके, पत्र लिख करके आपने कोई निबंध, उपन्यास, नाटक, एकांकी लिखा, इसका मतलब आप, आप अपने मन के जो भाव हैं वो दूसरों तक पहुंचाना चाह रहे हैं। तो ये दो श्रवण कौशल और वाचन कौशल ये ग्रहण पक्ष है, जबकि मौखिक कौशल और लेखन कौशल ये अभिव्यक्ति पक्ष है। आइए आगे बढ़ते हैं। जो चीज़ बहुत सरल लगती है उसमें भी कहीं ना कहीं एक वक्रता, एक टेढ़ापन, एक बांकपन होती है, तो उसको भी हम समझें। श्रवण कौशल का संबंध, चूंकि हम सबसे पहले पढ़ रहे हैं श्रवण कौशल, जिसका शाब्दिक अर्थ है सुनना। श्रवण कौशल का संबंध सुनने की उस दक्षता व कला से है जिसमें एक बालक कितने ध्यान से सुनता है। इसका मतलब सुनना एक कला है। निश्चित बात है, यदि आप कल को टीचर बनोगे या आप में से बहुत सारे साथी प्राइवेट स्कूल्स में जिनको पढ़ाने का एक्सपीरियंस होगा, कई लोग जो है स्कूल के अंदर, क्योंकि ये दो तीन सालों से इस तरह से सरकार ने एक चला रखा है कि आपको इंटर्नशिप जा कर के करनी है तो आपको कईयों को एक्सपीरियंस होगा। पहली दूसरी क्लास में आप कुछ बोलते रहते हो और छोटे जो बच्चे होते हैं वो अपना ही कोई कार्य करते रहते हैं, धींगा मस्ती करते रहते हैं, वो बातें करते रहते हैं, कोई मतलब नहीं आप क्या कह रहे हैं। इसका मतलब वो सुन नहीं रहे हैं। एक छोटे बच्चे में मुश्किल से अधिकतम पंद्रह सेकंड तक वो ध्यानपूर्वक, ऐसा साइको मानती है कि वो ध्यानपूर्वक एकाग्र होकर के पंद्रह सेकंड से अधिक नहीं सुन पाता है। तो सुनना भी इसका मतलब कला है, उस उनको सुनाना, एकाग्रपूर्वक सुनाना भी सिखाना चाहिए, उसके लिए भी बहुत प्रयास करने होते हैं। इसीलिए तो उनके लिए कहानियाँ, कविताएँ आदि होती है। इसमें निम्न तीन विशेषताएं आवश्यक है: अंतर्बोध शक्ति, धारण शक्ति, अवबोध शक्ति। अंतर्बोध शक्ति, जो भी शब्द बोले जा रहे हैं उनका बोध, उनका अर्थ उसे आए। धारण शक्ति, वो स्वयं वापस उसका, उसका, उसको बोलना सीख सके। और अवबोध शक्ति, उनको अर्थों को समझ सके। एक तो होता है शाब्दिक अर्थ और एक होता है अवबोध, ध्यानपूर्वक, यानी वो उसको सुन करके समझ सके। तो यहाँ समझना है श्रवण कौशल शिक्षण का महत्व क्या होता है। ध्वनियों के सूक्ष्म अंतर को पहचानना। कई लोग गए और घ इनके अंतर को नहीं पहचान पाते हैं। उसी तरह से च और छ उच्चारण एक जैसा करते हैं। जिस तरह से श, श और स, जो तालव्य मूर्धन्य, इन, इन तीनों श का उच्चारण अलग-अलग नहीं कर पाते, एक जैसा करते हैं। तो ये ध्वनियों के सूक्ष्म अंतर को पहचानना, ये भी श्रवण कौशल का एक महत्व है, इससे बालक सीखता है। भाषा शिक्षण के उद्देश्यों की प्राप्ति, वाचन कौशल का विकास भी श्रवण कौशल से होगा। ये एक दूसरे की पूरक है। कल को हम पढ़ेंगे कि वाचन कौशल के विकास के लिए या श्रवण कौशल के विकास के लिए, तो दोनों बातों, दोनों ही बिंदुओं में हम पढ़ेंगे। जैसे समाचार वाचन, तो एक बालक से समाचार वाचन करवाया जाए वाचन कौशल को विकसित करने के लिए, और एक बालक में श्रवण कौशल विकसित करने के लिए उसे समाचार वाचन करते हुए सुनाया जाए। तो दोनों ही जगह वो बात लिखी मिलेगी। वहाँ इस तरह से घबराने की आवश्यकता नहीं है कि समाचार वाचन कौन से कौशल के विकास के लिए होगा। वो पढ़ना सिखाने के लिए भी है, तो वो बोलना सिखाने के लिए भी है, वो सुनना सिखाने के लिए भी है। अध्ययन की आधारशिला, ये अध्ययन की आधारशिला बिना सुने, क्योंकि एक बालक अभी आगे हम पढ़ेंगे अपना अधिकतर समय स्कूल में सुनने में खर्च करता है। लेखन कौशल का विकास भी श्रवण कौशल से होता है, बिना सुने लिखेंगे कैसे, जिस तरह से श्रुत लेख में होता है। व्यक्तित्व का इससे विकास होता है। विभिन्न साहित्यिक व सांस्कृतिक कार्यक्रमों की प्राप्ति में यह सहायक है।
ध्यानपूर्वक सुनकर के ही एकांकी नाटक इनका रसास्वादन किया जा सकता है। उच्चारण की शुद्धता, जब तक एक अध्यापक के शुद्ध उच्चारण को बालक ध्यानपूर्वक नहीं सुनेगा वो स्वयं शुद्ध उच्चारण नहीं कर पाएगा। वाचन कौशल के विकास में भी ये सहायक है, वो वाचन नहीं कर पाएगा जब तक वो स्वयं नहीं सुनेगा। नेक्स्ट, श्रवण कौशल विकसित करने हेतु उपयुक्त शिक्षण विधियाँ। कक्षा में यदि लगभग बच्चे बातचीत कर रहे हैं तो किसी एक बच्चे को आप खड़ा करके प्रश्न कर लें, सारे बच्चे लगभग बच्चे शांत हो जाएंगे। उनको इस बात का भय रहेगा कि मेरा भी नंबर आ सकता है प्रश्न पूछने में। और यदि प्रश्न को ध्यान से नहीं सुना, ऐसे बालक यदि खड़े होते हैं और जब उन्हें प्रश्न का नहीं पता होता, पूरी कक्षा में हास्यास्पद स्थिति होती है। इसलिए प्रश्नोत्तर उन्हें श्रवण कौशल को ध्यानपूर्वक यानी सुनने के लिए उन बच्चों को जागरूक करती है, सचेत करती है। सस्वर वाचन, सस्वर वाचन को भी बच्चे ध्यानपूर्वक सुनते हैं। भाषण, कहानी कहना तथा सुनना, श्रुत लेखन, वाद विवाद, ये सभी जो एक्टिविटियाँ हैं आपके लिए कोई नया शब्द नहीं है यहाँ, तो ये सभी गतिविधियाँ श्रवण कौशल को विकसित करने के लिए उपयुक्त है। भाषण या अभिव्यक्ति कौशल, बोलने से तात्पर्य केवल, अब बोलने का नंबर है, पहले सुनने की बात हो रही थी। बोलने से तात्पर्य केवल ध्वनियों, शब्दों का, वाक्यों का क्रम में उच्चारण मात्र नहीं है। बोलने का अर्थ केवल ध्वनियों का या शब्दों का या वाक्यों का क्रम में उच्चारण करना ही नहीं है, बल्कि बोलने का मतलब इसी संदर्भ को समझकर, यह है किसी संदर्भ को समझकर किसी उद्देश्य से बात सोच समझकर कहने से है, किसी उद्देश्य से परिपूर्ण बात को सोच समझकर कहने से है। केवल बोलने से कोई सेंस नहीं है, बल्कि उस वाक्य को आप किस संदर्भ में बोल रहे हो, उसका अर्थ क्या है, आपका उद्देश्य क्या है, उस उद्देश्य से सोच समझ कर कहना ही अभिव्यक्ति है। मौखिक अभिव्यक्ति कौशल की शिक्षण विधियां। वार्तालाप, किसी एक बिंदु पर चार बच्चों को आप कह दें कि आप इस पर बातचीत करें, मैं अभी आपसे थोड़ी देर बाद में प्रश्न पूछूंगा, तो ये वार्तालाप, इससे क्या होगा, वो बोलना सीखेंगे। सस्वर वाचन, किसी बालक को खड़ा करके कि आप जो है वो इसका वाचन करें, ये पाठ पढ़ें। प्रश्नोत्तर, आप प्रश्न पूछें, उनसे उत्तर वापस जो है वो जानें। तो आपके प्रश्न करने पर जो उत्तर वो बताएंगे तो वो बोलना सीखेंगे। कहानी सुनाना किसी बच्चे को, अभी हमने पहले पढ़ा था कहानी सुनाना, तो वो कहानी अध्यापक सुनाएगा या कोई दूसरा विद्यार्थी सुनाएगा, जो सुनने वाले बच्चे हैं उनमें श्रवण कौशल विकसित होगा, लेकिन जो कहानी सुना रहा है उस बालक में मौखिक अभिव्यक्ति कौशल विकसित होगा। चित्र वर्णन, चित्र वर्णन का मतलब है जैसे ये चित्र होते हैं इस तरह के, जैसे ये चित्र दिखा दिया जाता है, ये एक मटका बना दिया, यहाँ एक जो है वो कोवा बना दिया, अब दू, दूसरा जो चित्र है उसमें ये जो मटका बनाया हुआ है और कौवा जो है वो कहीं से पत्थर लेकर आया है और वो इसमें उसने डाल दिए। तीसरे चित्र में पानी ऊपर आ गया और चौथे चित्र में वो पी रहा है। तो वो ज़रूर इस तरह से बच्चा कहेगा कि एक बार एक कौवा था, वो प्यासा था, मटके में पानी कम था, तो उसने एक उपाय सोचा, वो पत्थर लाया, उसमें डाले। ये होता है चित्र वर्णन। तो इससे भी मौखिक अभिव्यक्ति का विकास होता है। कविता सुनना व कविता सुनाना, बच्चे जो है वो कविता सुनकर के वापस कविता को सुनाएं तो उनमें मौखिक अभिव्यक्ति कौशल का विकास होता है। वाद विवाद, वाद विवाद में स्वयं हिस्सा ले, ये सुनने के लिए भी, और जो वाद विवाद में हिस्सा ले रहा है, जो बोल रहा है, उसमें मौखिक अभिव्यक्ति के कौशल को विकसित करने में उपयोगी है। पाठ का सार, एक पाठ आपने पढ़ाया, फिर किसी बच्चे को खड़ा करके और कि इस पाठ में क्या क्या हुआ था, तो वो पूरा सारांश बताएगा। भाषण, नाटक प्रयोग, नाटक में उनसे अभिनय करवाते हुए उनसे डायलॉग यानी संवाद करवाए जाएं। स्वतंत्र आत्म प्रकाशन, अपने स्वयं के कुछ अनुभव या कोई घटना उसका वर्णन वो उनमें क्लास में खड़ा करके या प्रार्थना सभा में खड़ा करके उन्हें उनसे सुनवाने के लिए कहा जाए, प्रेरित किया जाए। नंबर तीन, पठन या वाचन कौशल। भाषा शिक्षण के चार मूलभूत कौशलों में वर्तमान में पठन कौशल को ही विशेष महत्व दिया जाता है। सबसे अधिक महत्व इस बात को दिया जाता है। थ्री आर अर्थात रीडिंग, राइटिंग, अर्थमेटिक में भी पठन अर्थात रीडिंग को ही प्रथम स्थान दिया गया है। सबसे अधिक जो स्थान दिया गया वो किसको दिया गया है? रीडिंग को। वाचन में क्योंकि सर्वाधिक ज्ञान इससे अर्जित होता है। वाचन में शब्द के साथ ध्वनि एवं अर्थ दोनों ही निहित होते हैं, एक ध्वनि भी और उसके साथ जुड़ा हुआ एक अर्थ भी। पठन अथवा वाचन के दो प्रमुख आधार, एक वाचन शैली और एक मुद्रा वाचन। क्या होते हैं दोनों? वाचन मुद्रा, वाचन मुद्रा से हमारा, ये मुद्रा वाचन या वाचन मुद्रा एक ही बात है। वाचन मुद्रा से हमारा आशय बैठने, खड़े होने, वाचन सामग्री को हाथ में पकड़ने, प्रतिभाओं के अनुकूल आंखों, हाथों व अंगों का संचालन करने से है। जिस तरह का जैसे एकांकी पढ़ी जाती है और किसी पात्रों के यदि संवाद हैं, क्रोध में, हास्य में या करुण की स्थिति में किस तरह से आवश्यक हाथों का, अंगों का संचालन करते हुए करना, ये मुद्रा वाचन कहलाता है। और वाचन शैली क्या होती है? वाचन शैली से आशय उचित भाव के अनुसार उचित उतार चढ़ाव के साथ पढ़ने के ढंग से है। वहाँ हाथों के इशारों से मतलब था और यहाँ जो वाणी का उतार चढ़ाव है उससे तात्पर्य है। ये होती है वाचन शैली।
वाचन के उद्देश्य क्या होते हैं? बालकों के उच्चारण शुद्ध होने चाहिए ताकि वे वाचन सामग्री को उचित स्वर के साथ पढ़ सके। उनके स्वरों में ऐसा कोई आरोह अवरोह हो कि भावों के अनुकूल उसमें लोच हो। जैसे क्रोध में कही गई जो बात होती है उसको वो क्रोध में या तेज ध्वनि के साथ बोले। वाचन इतना प्रभावशाली हो कि श्रोता का मन मुग्ध हो जाए, उसका मन में एक मधुरता, एक रागात्मकता व्याप्त हो जाए। बालक वाचन सामग्री का भाव समझ सके तथा दूसरों को भी समझा सके, वो स्वयं उसका अर्थ समझ सके और वो दूसरों को भी समझा सके। इसी के लिए आवश्यक होता है कि बालक की योग्यता और उसके स्तरानुसार उसको सामग्री सौंपी जानी चाहिए वाचन करने के लिए। हम सब जानते हैं कि वाचन के भेद जो होते हैं, नंबर एक सस्वर वाचन और नंबर दो मौन वाचन। सस्वर वाचन बोलकर किया गया वाचन, मौन वाचन बिना बोले किया गया वाचन। सस्वर वाचन फिर दो प्रकार के होते हैं, एक आदर्श वाचन, एक अनुकरण वाचन। आदर्श वाचन जो स्वयं अध्यापक करता है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि उस कक्षा कक्ष में सबसे अच्छा वाचन करने वाला जो व्यक्ति है वो अध्यापक है। उसी का अनुकरण करते हुए बालक उसकी देखा देख जो करते हैं, ये बालकों के द्वारा होता है जो अनुकरण वाचन होता है। अनुकरण वाचन फिर दो प्रकार का होता है, वैयक्तिक वाचन, सामूहिक वाचन। यदि आपने कोई दोहा बोला और किसी बच्चे को कहा मेरे पीछे पीछे बोल, और वो उसका अनुकरण कर रहा है, तो ये वैयक्तिक अनुकरण वाचन है। और सामूहिक वाचन यदि पूरी कक्षा से आप बुलवा रहे हो तो वो सामूहिक वाचन है। नेक्स्ट, सस्वर वाचन क्या होता है? बोल कर किया गया वाचन, अर्थात हमारे मुख से किया गया वाचन जिसे अन्य व्यक्ति सुन सके, सस्वर वाचन कहलाता है, जिसे सभी व्यक्ति सुन सके। सस्वर वाचन करते समय आंखों से पुस्तक की दूरी लगभग 12 इंच होनी चाहिए, अर्थात एक फीट 12 इंच होनी चाहिए। पुस्तक सीधी हथेली पर 45 डिग्री का कोण बनाते हुए हुई होनी चाहिए। पुस्तक को पकड़ते समय कोहनी हाथ के कोण का सही स्थिति में लगभग 135 डिग्री होनी चाहिए। कोहनी जो हाथ है उसका कोण होना चाहिए 135 डिग्री, और जो पुस्तक है वो 45 डिग्री का कोण बनाती हुई हथेली पर होनी चाहिए। 45 डिग्री का इसलिए क्योंकि हथेली ठीक हमारे छाती के सामने नहीं होती, बल्कि थोड़ा सा साइड में होती है, तो ऐसी स्थिति में हमारी आंखों की तरफ उस पुस्तक को घुमाना पड़ेगा, इसलिए वो 45 डिग्री का कोण बनाती हुई होनी चाहिए, 12 इंच की दूरी पर होनी चाहिए। आरोह अवरोह पूर्वक किया गया वाचन सदैव सरस होता है, नीरस नहीं होता।
आदर्श वाचन किसे कहते हैं? शिक्षक के द्वारा उचित आरोह अवरोह पूर्वक किया गया वाचन आदर्श वाचन कहलाता है। गद्य पाठ में एक बार तथा पद्य पाठ में तीन बार आदर्श वाचन होता। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। सबसे पहले स्वयं अध्यापक एक बार बिना अर्थ बताए पहली पंक्ति से अंतिम पंक्ति तक वाचन करता है। तत्पश्चात वो दूसरी बार जब उसकी व्याख्या करनी हो अथवा यदि वो रस पाठ है तो उसे प्रश्नोत्तर शैली में पढ़ाता तब करता है। और तीसरी बार पाठ की समाप्ति पर वो काव्यात्मक परिसमाप्ति करने के लिए उसका वाचन करता है। इस तरह से एक आदर्श वाचन तीन बार होता है। तत्पश्चात आगे देखते हैं, किसी टेक्निकल प्रॉब्लम के कारण एक बार मैं थोड़ा सा आप लोगों से इस तरह से क्षमा चाहूँगा। तो देखते हैं आदर्श वाचन के पश्चात अनुकरण वाचन। अनुकरण वाचन किसी भी पाठ को पढ़ाते समय शिक्षक के आदर्श वाचन के पश्चात छात्रों के द्वारा किया गया वाचन अनुकरण वाचन कहलाता है। 40 मिनट की पाठ योजना में न्यूनतम पाँच, अधिकतम आठ छात्रों से अनुकरण वाचन करवाना चाहिए। ये पाँच आठ मिनट है। आठ मिनट से अधिक का किया गया वाचन फिर नीरस होता है, फिर किसी अध्यापक की वो लापरवाही मानी जाती है। यदि वो बच्चों से कह दिया जाए कि आप अनुकरण वाचन करें और बच्चे 20 मिनट तक अनुकरण वाचन कर रहे हैं तो फिर अध्यापक कब पढ़ाएगा? तो पाँच न्यूनतम और अधिकतम आठ। अनुकरण वाचन यथासंभव पहले उत्तम बालक तत्पश्चात सामान्य बालकों से करवाया जाना चाहिए। तो अनुकरण जो वाचन होता है वो बच्चों से कि आप जो है किसी बच्चे को खड़ा करके और उसे पाठ पढ़वाने के लिए कह दिया जाए और पंद्रह मिनट तक वो पढ़ता जा रहा है, एक एक से खड़ा करके के पढ़वाए जा रहे हैं, तो उससे पूरा कालांश ऐसे ही व्यतीत हो जाने की संभावना रहती है। तो सामान्य बालकों से करवाया जाना चाहिए, उसके पश्चात पहले उत्तम बालकों से, ताकि निस्यंदन सिद्धांत के आधार पर जो सामान्य बालक हैं वो उत्तम बालकों से भी बोलना सीखे, पढ़ना सीखे। अनुकरण वाचन में हुई त्रुटि का संशोधन पढ़ते समय नहीं करना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट। अपितु पढ़ लेने के पश्चात छात्रों के सहयोग से करवाया जाना चाहिए। इसका अर्थ क्या है? यदि एक बालक यहाँ से लेकर के और उससे यहाँ तक पढ़वाया, फॉर एग्जाम्पल यही यही पैराग्राफ पढ़वाया उससे, और एक बालक ने जो है वो यथासंभव शब्द को गलत पढ़ा, एक उसने तत्पश्चात को गलत बोला, फिर जो ही उसने पैराग्राफ समाप्त किया, अन्य बालकों से पूछा जाए कि इसने कौन कौन से शब्द गलत बोले। कुछ बच्चे कहेंगे साहब यथासंभव, तत्पश्चात वो बता देंगे, तो फिर उनका उच्चारण सही करवाया जाए। इस तरह से बीच में नहीं टोकना चाहिए, उससे बच्चे अर्थ ग्रहण नहीं कर पाएंगे। वाचन की विधियां, इन्हीं बातों का ध्यान रखना। जैसे मैंने बोला बीच में अर्थ, उसको वाचन को शुद्ध करवाए जाने से बच्चों में अर्थ ग्रहण नहीं होता है। अक्षर बोध विधि, ये वाचन की विधि है। अक्षर लिखे हुए हैं और उनसे पूछे जाए ये क्या लिखा हुआ है, वो बताते जाएंगे ये जय है, ये क है, इस तरह से। शब्द विधि, शब्द लिखे हुए। चित्र विधि छोटे बच्चों के लिए जैसा होता है, बिल्ली है, ये कौवा है, ये पेड़ है, इस पर आम लगे हुए हैं, बिल्ली दूध पी रही है, इस तरह से। देखो और कहो विधि, इसे ही देखो और कहो विधि कहा जाता है। वाक्य विधि, वाक्य लिखे हुए हैं उनसे पढ़वाया जाए। कहानी विधि, कहानियाँ पढ़वाई जाए। ध्वनि साम्य विधि, मदन, रतन, वतन, इस तरह के ये ध्वनि साम्य विधि वाले शब्द। साहचर्य विधि, जिस तरह से कार्ड पर चित्र बना हुआ है और उस पर नीचे नाम लिखा हुआ है, वो साहचर्य विधि। ताकि कुछ शब्दों को बच्चे पढ़ लेंगे, जिनको नहीं पढ़ पाएंगे वो सेव का चित्र देख कर कह देंगे ये सेव लिखा हुआ है। फिर बिना चित्र दिखाए हुए सेव है जो लिखा वो आकृति उनके दिमाग में धीरे धीरे बैठती है और वो बिना उस चित्र को देख के ही सेव इस तरह से कह देंगे। लेखन कौशल, लेखन कौशल के विकास का अर्थ छात्र में लिखकर अपने भावों को तथा विचारों को लिखकर व्यक्त करने की क्षमता का विकास करना है, अर्थात लिख करके अपने विचारों की अभिव्यक्ति करना। लेखन कौशल के विकास के लिए लेखन तंत्र का सही होना जरूरी है। व्याकरण का सामान्य ज्ञान, लिपि व शब्दावली का ज्ञान आवश्यक है। शुद्ध व स्पष्टता के साथ लेखन हो, लिखने में तत्परता होनी चाहिए, सुनकर लिखने की क्षमता का विकास होना चाहिए कि वो सुनकर के लिख सके, ऐसा नहीं कि देखा देखी ही लिख सके, सुनकर लिख सके। छात्रों में लिखने से पहले लेखन में जिज्ञासा उत्पन्न करना ये एक अध्यापक का दायित्व होता है। लेखन कार्य का प्रारंभ सीधी रेखा से होना चाहिए। लेखन हेतु अधिक से अधिक अभ्यास करना चाहिए। सुंदर व सुपाठ्य हस्तलेखन में लिखित सामग्री अर्थ ग्रहण के लिए सुविधाजनक होती है, इसलिए उनका हस्तलेखन सुपाठ्य हो। इसलिए लेखन कौशल में दक्ष होना आवश्यक है। अपने ज्ञान व अनुभव की बातों को सुरक्षित रखने हेतु लेखन कौशल की आवश्यकता होती है। ये इसका महत्व है लेखन कौशल का कि अपने ज्ञान और अनुभव की जो बातें हैं उनको सुरक्षित रख सकें।
लेखन का विकास बालक की आयु के पाँच वर्ष से अधिक हो तो अधिक प्रभावी होता है। लेखन का विकास बालक की आयु जब पाँच वर्ष से अधिक हो तो फिर उससे सिखाया जाना चाहिए। अशुद्धि संशोधन लेखन कौशल के विकास का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा है। लेखन कौशल के विकास का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा है अशुद्धि संशोधन। इसका समुचित प्रयास अध्यापक द्वारा किया जाना चाहिए। उच्चारण अभ्यास करवाकर वर्तनी दोष को दूर करते हुए लेखन कौशल का विकास किया जाना चाहिए। इसका मतलब वर्तनी दोष का मूल कारण क्या है? बहुत सारे कारण हैं, अज्ञान, क्षेत्रीय प्रभाव, लेकिन उच्चारण दोष सबसे बड़ा कारण है। इसलिए उच्चारण अभ्यास करवाते हुए वर्तनी दोष को दूर किया जाना चाहिए। बड़े स्तर के विद्यार्थियों में लेखन कौशल के विकास हेतु निबंध लेखन, रचनात्मक लेखन व अन्य प्रतियोगिताओं का आयोजन कराया जा सकता है। ये किन के लिए है? निबंध, रचनात्मक लेखन, ये है बड़े स्तर के विद्यार्थियों के लिए। लेखन कौशल को विकसित करने के उपाय। लेखन कौशल को विकसित करने के उपाय यदि हम देखें तो नंबर एक, सुलेख। सुलेख का अर्थ सुंदर लेखन। सुलेख में यह ध्यान रखा जाता है कि अक्षरों की बनावट उचित व सुडौल हो, शिरोरेखा का सही प्रयोग हो, शब्दों के बीच में उचित दूरी हो। इस तरह से शिरोरेखा जो ऊपर हम खींचते हैं। सुलेख, सॉरी, श्रुतलेख, ये इंपॉर्टेंट है परीक्षा की दृष्टि से। श्रुत लेखन का अभिप्राय है सुनकर लिखना। श्रुतलेख लिखने से पूर्व एक दिन पहले सूचना दे देनी चाहिए, वेरी इंपॉर्टेंट। कल मैं आपको महात्मा गांधी वाले पाठ में से एक श्रुतलेख लिखाऊंगा, ये होता है पहली सूचना। संबंधित लिखवाई जाने वाली श्रुतलेख की विषय वस्तु को वापस देखें। संबंधित लिखवाई जाने वाली श्रुतलेख की विषय वस्तु को पूर्व में संकेत देने से विद्यार्थी उसे पढ़कर आ सकते हैं। ऐसे में उनकी त्रुटियां कम होगी, क्योंकि हमारा उद्देश्य तो उनसे त्रुटियां कम करवाना ही है। अध्यापक को बोलते समय प्रत्येक उपवाक्य को कम से कम तीन बार दोहरान करना चाहिए। वेरी इंपॉर्टेंट। किस तरह से वो देखें, जैसे मान लो मुझे ये लाइन लिखा नहीं है, श्रुतलेखन का अभिप्राय है सुनकर लिखना, तो बच्चों लिखो श्रुत लेखन का ये एक उपवाक्य हो गया या फिर एक वाक्यांश हो गया या एक पद हो गया। तो श्रुत लेखन का अभिप्राय है, श्रुत लेखन का अभिप्राय है, श्रुत लेखन का अभिप्राय है सुनकर लिखना, सुनकर लिखना। तो श्रुत लेखन का अभिप्राय है सुनकर लिखना। इस तरह से तीन बार हो गई कम से कम।
आगे देखें, श्रुत लेखन में होने वाली त्रुटियों का शुद्ध रूप श्याम पट पर लिखकर उन्हें वर्तनी का ज्ञान करवाना चाहिए। कई बार क्या होता है, किसी बच्चे के ये शब्द गलत हो गया, किसी के ये हो गया, किसी के ये हो गया, तो आप उस पूरे को बोर्ड पर लिखें। ये फिर से एक बार टेक्निकल मिस्टेक, आप उस पूरे को बोर्ड पर लिखाएँ और उसके बाद में उनसे जो जो त्रुटियाँ हुई है उनको पाँच से दस बार उन शब्दों को पुनः लिखने के लिए कहें। अनुलेख और प्रतिलेख क्या होता है वो भी देखें। अनुलेख किसी आदर्श पंक्ति का अनुसरण करके वैसी पंक्तियाँ उत्तर पुस्तिका में लिखना अनुलेख कहलाता है। कोई एक आदर्श पंक्ति का अनुसरण करके और वैसी पंक्तियाँ उत्तर पुस्तिका में लिखना। एक कोई आदर्श पंक्ति हो गई, जैसे भारतीय संस्कृति वसुधैव कुटुंबकम की भावना पर चलती है और फिर वो उसको देखे देख लिख रहे हैं, ये कहलाता है अनुलेख। लेकिन प्रतिलेख क्या होता है? यह अनुलेख का ही एक विकसित रूप है। इसमें छात्र किसी पुस्तक या पत्र पत्रिका आदि से पूरे गद्यांश या पद्यांश की नकल करके लिखता है। लेख लिखने का भी ध्यान रखा जाता है, उसे कहा जाता है प्रतिलेख। किसी किताब में से पूरा पैराग्राफ लिखवाना। तो ये था लेखन से संबंधित। भाषा कौशलों का विकास कैसे होता है देखते हैं। शुद्ध उच्चारण, वर्तनी का सही ज्ञान होना आवश्यक है, वाक्य रचना का उसे पता हो, शब्द भंडार या शब्द रचना का ज्ञान, मुहावरे और लोकोक्तियों का उचित प्रयोग करना आना चाहिए, विराम चिन्हों का प्रयोग, कहाँ कहाँ विराम चिन्ह लगेंगे, और व्याकरण शिक्षण का भी उसे बोध हो। देखो ये दूसरा टॉपिक है जिसको हम अगली क्लास में पढ़ेंगे, हिंदी भाषा शिक्षण में चुनौतियाँ। आज मैं जो ऑब्जेक्टिव प्रश्न है उनको इसलिए नहीं ले पा रहा हूँ, समय हो गया है, और आगे जो टॉपिक है हिंदी भाषा शिक्षण में चुनौतियाँ, उस टॉपिक और जो भी आगे टॉपिक होगा, कोई एक छोटा टॉपिक और बचा है शायद, उन दोनों के होने के बाद में इन चारों कौशलों से संबंधित और उन दोनों टॉपिक से संबंधित कुछ ऑब्जेक्टिव प्रश्न उस वीडियो में साथ उपलब्ध होंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। नए साथी सब्सक्राइब जरूर करें, अपने सुझाव आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। धन्यवाद।